ये हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? आप सभी ने कभी ना कभी रेल यात्रा तो ज़रूर की होगी, मैंने भी की है। बट रेल यात्रा में ना एक उत्सुकता रहती है कि खाने में क्या लेके आ, लेके जाया जाए। तो मैं जो लेके जाता हूँ मैं आप लोगों को आज बताने वाला हूँ। तो मैं सबसे पहले ये चिकन के पकौड़े, ये ऑमलेट है और ये है अ, अजवाइन के पराठे और ये जीरा आलू। ये हम ऐसे बनाएंगे कि कम से कम दो दिन तक आप रेल में इसे खा सकें और ये ख़राब भी ना हो। तो चलिए बनाते हैं रेल यात्रा का खाना। तो सबसे पहले साढ़े सात सौ ग्राम मैंने चिकन लिया है, बोनलेस चिकन है, छोटे और लंबे आकार में मैंने इसे कट कर लिया है। अब हम इसमें डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। अब हम इसमें डालेंगे कश्मीरी लाल मिर्च या नॉर्मल लाल मिर्च रहती है ना, वो डाल लीजिए। मिर्ची थोड़ी आपको ज़्यादा डालनी है। मैंने डेढ़ चम्मच, जो खाने का चम्मच होता है ना, उसे डेढ़ चम्मच डाला है। ये है चाट मसाला, एक चम्मच डाल दिया है। आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर डाल दिया है। अब हम इसमें दो नींबू का रस निचोड़ देंगे, एकदम चटपटा बनाएंगे और ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा दो दिन तक, ये मेरी गारंटी है क्योंकि मैंने खुद ने खाया हुआ है। एक हम इसमें अंडा तोड़ के डाल देंगे ताकि इसमें अच्छी सी बाइंडिंग मिल सके। और अब हम इसमें डालेंगे कॉर्नफ्लावर। कॉर्नफ्लावर लगभग आपको 100 ग्राम डालना है, साढ़े सात सौ ग्राम चिकन में 100 ग्राम कॉर्नफ्लावर। ये आमचूर पाउडर डाल देंगे, ये रह गया था आधा चम्मच, और एक से डेढ़ चम्मच अदरक और लहसुन का पेस्ट इसमें डाल देंगे। ये अच्छी तरह हम इसमें मिला लेंगे और मिलाने के बाद कोई आपको रेस्ट वगैरह देने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। सीधे आपको तेल गरम करना है और तेल की तरफ बढ़ जाना है। हाई फ्लेम पे पहले आपको तेल रखना है, मतलब ऑयल, और आपको सरसों का ही तेल लेना है। इससे आपका जो चिकन है, चिकन पकौड़ा है, वो ख़राब नहीं होगा। सरसों के तेल में ही आपको पहले के दो मिनट हाई फ्लेम पे पकाना है, फिर अलट पलट के आपको इसको एकदम क्रिस्प या इसे पकने तक पकाना है और फिर हम इसमें से छान के निकाल लेंगे। याद रखिएगा, सरसों के तेल में फ्राई करना है, डीप फ्राई। अब हमारा चिकन पकौड़ा बनके तैयार है। अब बनाएंगे हम ऑमलेट। तो ऑमलेट में भी आपको सिंपल सा सात आठ अंडे तोड़ लेने हैं, जितने आपको चाहिए उतने अंडे पहले आपको तोड़ के एक बाउल में निकाल लेने हैं। और इसमें अब हम डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। और अब आपको कुछ नहीं करना है, इसमें कुटी हुई काली मिर्च आती है ना, एक चौथाई चम्मच डाल दीजिए। इसके अलावा आप इसमें कुछ नहीं डालेंगे, ना हरी मिर्च, ना धनिया पत्ता, ना प्याज, ये सब भूल के भी नहीं डालना है। अच्छी तरह से फेंट लेना है और सिंपली आपको अपने तवे के तरफ जाना है, पैन के तरफ जाना है। थोड़ा ऑयल लीजिए और एकदम सिंपल मेजरमेंट में मैं आपको बता दूं कि इसका आपको एक ऑमलेट बना लेना है सिंपल सा। एक स्पून की मदद से ये डालते जाइए अंडा और फैलाते हुए आपको इसका एक ऑमलेट बना लेना है बिना प्याज के, ठीक है।
और ये सारी चीज़ें जो भी मैं आपको बता रहा हूँ ना, ये पूरी तरह आपको ठंडी कर लेनी है, मतलब बाहर में ही, ये नहीं कि गरम-गरम आपने पैक कर लिया। तो अब हम बनाएंगे जीरा आलू। तो जीरा आलू के लिए तीन चम्मच ऑयल और आधा चम्मच जीरा हमने डाल दिया है। अब तीन चम्मच चॉप किया हुआ हरा मिर्च इसमें डालेंगे। इसकी क्वांटिटी थोड़ी ज़्यादा है क्योंकि train में थोड़ा चटपटा खाना अच्छा लगता है। तो बस आपको इसे दस सेकंड तक पका लेना, ज़्यादा नहीं पकाना। फिर इसमें हम दो से तीन चुटकी हल्दी पाउडर और स्वाद अनुसार नमक ऐड कर देंगे। फिर इसमें हम डाल देंगे ये बॉयल आलू। लगभग 600 ग्राम बॉयल आलू हैं। रफली मैंने इसे मैश किया है, ज़्यादा इसे मैश नहीं किया है। अब हम इन सारी चीज़ों को एक साथ मिलाएंगे। मिलाते हुए आपको एक से दो मिनट पकाना है। एक्चुअली इसे पकाने की ज़रूरत नहीं है, बट ये जो सारी सारी चीज़ें हमने इसमें डाली है ना, अच्छी तरह कोट हो जानी चाहिए। फिर ढेर सारा आपको इसमें हरा धनिया डाल देंगे और फिर से इससे आपको मिला लेना है। आपने गौर किया होगा कि इसमें भी हमने प्याज, लहसुन इस सब का इस्तेमाल नहीं किया है। अब इसे भी आपको ठंडा कर लेना है। हमारा जीरा आलू बनके तैयार है। अब बनाएंगे अजवाइन वाले पराठे। तो सिंपल से आ, मैंने आ, लगभग 800 ग्राम आ, गेहूं का आटा ले लिया है और इसमें अजवाइन लेनी है आपको एक चम्मच और ऐसे आपको इसे क्रश कर लेना है। सिंपल पराठा है, मतलब मैं ज़्यादा आप लोगों का टाइम नहीं लूँगा। और इसमें हम डालेंगे स्वाद अनुसार नमक और थोड़ा-थोड़ा पानी डालेंगे। और हाँ, ऑयल रह गया तो हम एक चम्मच के करीब हम इसमें ऑयल डाल देंगे ताकि इसमें जो नमी है वो बनी रहे, सॉफ्ट हमारा पराठा बने। अब इसका सिंपल सा आपको एक आ, जैसे पराठों वगैरह के लिए आटा गूंदते हैं ना, वैसा आपको आटा गूंद लेना है। थोड़ा सा टाइट होना चाहिए, ना ज़्यादा सॉफ्ट ना ज़्यादा टाइट, थोड़ा सा टाइट, ठीक है। अब इसको रेस्ट देने की ज़रूरत है तो दस दस मिनट के लिए रेस्ट देंगे। फिर हम छोटी लोई लेंगे, इसके ऊपर आपको सूखा आटा लगाना है और सिंपली पराठे बेल लेने हैं। एक्चुअली मेरा ये जो गोल राउंड बेलने में ना थोड़ी प्रॉब्लम है, पर फिर भी मैंने कोशिश की है। पराठा हमारा बनके तैयार है। बनते हैं तवे के ऊपर। तवे के ऊपर सिंपल आपको दोनों तरफ से थोड़ा-थोड़ा पराठे को पकाना है। फिर इसके ऊपर आप ऑयल, बटर, घी जो चाहे अप्लाई कीजिए। मेरी मानिए तो ऑयल ही इस्तेमाल कीजिएगा ताकि ये ज़्यादा दिन टिक सके पराठा, मतलब दो दिन कम से कम। दो दिन का ट्रैवल हम लेके ही चलते हैं कहीं भी। तो पराठा भी हमारा अजवाइन वाला पराठा भी बनके तैयार है। और ये लीजिए सारी चीज़ें मैंने ये देख रहे हैं सिल्वर जो पेपर आता है उसमें मैंने पैक की हैं, कुछ मैंने कंटेनर में पैक की हैं, बट ये सारी चीज़ें एकदम ठंडी हैं, इस बात का आप ख्याल रखिएगा, ठंडी चीज़ें आपको पैक करनी है। तो ये पूरे दो दिन दो दिन चलेंगे आपके रेलवे यात्रा में। उम्मीद करता हूँ रेसिपी अच्छी लगी, वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और शेयर करके जरूर जाइएगा। Thank you so much for watching.